नमस्कार एवरीवन, उम्मीद करता हूँ आप सभी की प्रिपरेशन बहुत शानदार तरीके से चल रही होगी। 1st grade का एग्ज़ाम और सेकंड ग्रेड का एग्ज़ाम आरपीएससी ने प्रस्तावित कर ही रखा है। 1st grade का एग्ज़ाम आरपीएससी ने अक्टूबर का प्रस्तावित कर रखा है और इसी के साथ सेकंड ग्रेड का जो एग्ज़ाम है वो हमारे दिसंबर में होने वाला है। और दूसरी तरफ हमारे राजस्थान में, राजस्थान के युवा इन वैकेंसीज़ में फॉर्म रीओपन की मांग कर रहे हैं, आयु सीमा में छूट की मांग कर रहे हैं और उसी से जुड़ी हुई मैं आपको जानकारी देना चाहूँगा और आप अपनी तैयारी बिल्कुल जारी रखिए। <coughs> देखिए बात क्या है, पहले मैं आपको ब्रीफ में समझा देता हूँ कि राजस्थान में जितने भी विद्यार्थी हैं जो ओवर एज हो चुके हैं, जो फाइनल ईयर के स्टूडेंट हैं, जो 1st grade सेकंड ग्रेड का एग्ज़ाम दे रहे हैं, वो ये चाह रहे हैं कि इन वैकेंसी को रीओपन कर दिया जाए और एग्ज़ाम के लिए थोड़ा सा हमें कुछ एक्स्ट्रा समय भी दे दिया जाए। और इसी को देखते हुए दोस्तों वैकेंसी राजस्थान हाई कोर्ट में भी पहुंच चुकी है। कब इसकी सुनवाई होगी, किसने याचिका लगाई है, पूरी जानकारी बिल्कुल प्रूफ के साथ मैं आपको देने वाला हूं। इसी के साथ ये <coughs> अभी कल की ही न्यूज़ है दोस्तों, ये न्यूज़ भी आपने देखी होगी कि ई ओ आर ओ की वैकेंसी के आवेदन भी पूरे हो चुके हैं, लेकिन इनमें भी आयु सीमा में जो छूट की मांग चल रही है वो दी नहीं गई है। तो यहाँ पे भी विद्यार्थी लगातार इस बात का विरोध कर रहे हैं, लेकिन विद्यार्थियों की बात सुनने वाला कोई भी नहीं है। विद्यार्थी ज्ञापन दे रहे हैं, मंत्रियों के पास जा रहे हैं, लेकिन अभी तक रिजल्ट कुछ भी नहीं निकला है। अब हम बात करते हैं कि हमारे राजस्थान में 1st grade vacancy की जो ज़बरदस्त तरीके से मांग चल रही है उसको लेकर क्या अपडेट है दोस्तों। तो पहला अपडेट तो ये है कि केस लिस्ट हो चुका है हाई कोर्ट में और सुनवाई कब होगी? सुनवाई कल होगी। कल का मतलब है उनतीस सितंबर, कल सुनवाई होगी। देखिए मैं पूरी जानकारी इस स्क्रीनशॉट के माध्यम से शेयर कर सक करता हूँ आपके साथ। आप इसको खुद राजस्थान <coughs> हाई कोर्ट की वेबसाइट पर जाकर भी देख सकते हैं, ऐसा कुछ नहीं है। तो यहाँ पे देखिए ये रजिस्ट्रेशन डिटेल यहाँ पे दी गई है। पेटिश मतलब याचिकाकर्ता पेटिशनर कौन है, तो ये नाम आप देख पा रहे हैं, राकेश गढ़वाल। एडवोकेट का नाम, ये नाम आप सभी ने सुना ही होगा, विज्ञान शाह नाम है इनका। ये देखिए नाम इनका काफ़ी चर्चा में रहता है। ये विज्ञान शाह जो कि जाने माने वकील हैं, ये इस केस को डील करने वाले हैं। ठीक है, ये जो याचिका लगाई गई है डिवीजन बेंच, जो आपने सुना होगा, जिसको हम क्या कहते हैं, डीबी बोलते हैं, है ना, डबल बेंच, डिवीजन बेंच। ठीक है, और यहाँ पे देखिए डेट ऑफ लिस्टिंग, मतलब इसकी सुनवाई कब होगी, तो यहाँ पे दिया गया है उनतीस नौ। ठीक है, यानी कि कल की डेट यहाँ पे दी गई है। अच्छा, ये केस लगा कब था <coughs> वो भी मैं आपको क्लियर कर देता हूँ। देखिए ये केस कब लगा था, यहाँ पे आप देखिए पेंडिंग चल रहा है ऊपर, यहाँ पे आप देख ही सकते हो। उसके बाद यहाँ पे देखिए द स्टेट ऑफ राजस्थान के अगेंस्ट ये लगा है। ये फिलिंग डिटेल्स है, ये मैंने डेट ऑफ क्वेरी, मतलब ये मैंने अभी स्क्रीनशॉट लिया है अभी थोड़ी देर पहले का, छः बज के चौवालीस मिनट का। ये कब याचिका कब सत्ताईस रजिस्टर्ड कब हुई, उसके एक दिन यानी अट्ठाईस सितंबर को, और सुनवाई कब है उनतीस सितंबर को, यानी कि कल ये सुनवाई होने वाली है। और विद्यार्थियों ने अपने स्तर पर, मतलब वो कहते हैं ना कि कोई सपोर्ट नहीं कर रहा था, तो विद्यार्थियों ने अपना एक ग्रुप बनाया, टेलीग्राम ग्रुप बनाया और उसमें सभी ने एकता का परिचय दिया और ये याचिका लगा दी गई है। कल इसकी सुनवाई होगी। <coughs> तो ये डिटेल के माध्यम से आप हाई कोर्ट की वेबसाइट पर भी इसको आप आराम से देख सकते हैं। और आप भी उस ग्रुप से जुड़ना चाहते हैं तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक दिया गया है, वहाँ से आप ज्वाइन कर सकते हैं। ठीक है, तो ये एक जानकारी देना था कि इस तरह की मांग हमारे राजस्थान में काफ़ी समय से चल रही थी कि फाइनल ईयर के कई स्टूडेंट हैं जिनका रिज़ल्ट नहीं आने की वजह से वो इस वैकेंसी से बाहर हो रहे हैं। 1st grade की मांग काफ़ी समय से चल रही है, सिलेबस में भी काफ़ी बदलाव कर दिया गया है। फाइनल ईयर के स्टूडेंट, ओवर एज वाले स्टूडेंट, तो फाइनली ये केस हो गया है। अब कल देखते हैं क्या होगा। और ये वीडियो आपको भ्रमित करने के उद्देश्य से नहीं बनाया गया है, जानकारी देने के उद्देश्य से बनाया गया है। आप अपनी तैयारी जारी रखिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि कल क्या परिणाम रहता है, जज साहब क्या डिसीजन करते हैं, आपको चैनल के माध्यम से आपको जानकारी दे दी जाएगी। और आप अपने सुझाव चैट बॉक्स के माध्यम से ज़रूर शेयर करें कि बढ़नी चाहिए नहीं बढ़नी चाहिए। सभी से निवेदन है मेरा ये कि आपको क्या लगता है, यस नो, जो भी आपके विचार हैं चैट बॉक्स के माध्यम से हम सभी व्यूवर्स के साथ आप साझा करें। तो ये एक अपडेट देना था। <coughs> ठीक है, तो कल आपको वीडियो बनाकर आगामी जानकारी दे दी जाएगी। फिलहाल आज के लिए इतना ही। धन्यवाद, थैंक यू, और अपनी प्रिपरेशन को जारी रखें।